साई की बात बचे, अब तुझे मेरे अनुभव देखने को मिलेंगे और बहुत सारी लीलाएँ मेरे बच्चे, क्योंकि मैं तेरे भक्ति से और भाव से, सेवा से बहुत प्रसन्न हुआ हूँ, तेरा साई बहुत प्रसन्न हुआ है और मैं तुझे कुछ दिखाने वाला हूँ, अपना एहसास कराने वाला हूँ। और सुन, जो तूने खो दिया है ना, वो तुझे किसी और रूप में मिलने जा रहा है, मैं तुझे दे रहा हूँ और संभाल कर रखना। तू बहुत दिनों से मांग रहा था ना, तो चल तुझे देता हूँ और खुश रहा कर। इस तरह यूँ मायूस क्यों रहता है मेरे बच्चे? जब तू मेरा बच्चा है ना, तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता जब तू मायूस होता है। और सुन, बहुत आगे चलना है तुझे, बहुत उन्नति प्राप्त करनी है। जब तू आगे का सफर तय करेगा ना, तो तुझे बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो तेरे खिलाफ होंगे और बहुत सारे ऐसे होंगे जो तेरा साथ देंगे। पर तुझे पहचानना होगा मेरे बच्चे, कौन तेरा अपना है और कौन पराया है। वो शक्ति तुझे मैं दूँगा। तू समझना कि कौन तेरा अपना है, कौन पराया है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो तेरा फायदा उठाने की कोशिश करेंगे, लेकिन तुझे समझना होगा मेरे बच्चे, समझना होगा। अब तेरी बीड़ियों को, तेरे बंधनों को सबको तोड़ दिया है तेरे साई ने। अब तू आजाद है, खुलकर जी मेरे बच्चे, खुलकर जी। ये तेरी जिंदगी है जो मैंने तुझे दी है। तुझे जीना है, खुलकर जीना है, अच्छे से जीना है मेरे बच्चे, खुशी से जीना है। तो जीना मेरे बच्चे। और रोज सुन, गायत्री मंत्र का जाप किया कर, साईं गायत्री मंत्र का। इससे तुझे बहुत उन्नति मिलेगी, मेरा बहुत सारा आशीर्वाद भी मिलेगा तुझे। और मेरी उदी का सेवन हर वक्त किया कर और अपने पास भी रखा कर, क्योंकि मेरे बच्चे ये मुमकिन नहीं हो पाता कि हर पल मैं तेरे साथ रहूँ, क्योंकि मेरे इस दुनिया में बहुत बच्चे हैं, मुझे हर जगह जाना पड़ता है। अगर कोई बच्चा मुझे पुकारता है ना, तो मुझे वहाँ भी जाना पड़ता है, मुझे शिरडी भी जाना पड़ता है। तो ये मुमकिन नहीं हो पाता कि हर पल मैं तेरे साथ रहूँ। लेकिन सुन, मेरी उदी साक्षात मेरा रूप है, तो उसे अपने पास रखा कर, वो तेरी रक्षा करा करेगी मेरी नामौजूदगी में। जब मैं तेरे पास नहीं होऊँगा ना, तो मेरी उदी ही तेरी रक्षा किया करेगी, तो उसे अपने साथ रखा कर। जब भी घर से बाहर जाए या घर पर रहे तो माथे पर तिलक लगाया कर और अपने साथ में रखा कर, अपने पर्स में रखा कर, उससे तेरी रक्षा होगी और तेरे बिगड़े काम बनने शुरू हो जाएँगे। और अगर कोई तुझे चोट पहुंचाने की कोशिश भी करेगा ना, तो वो उदी रक्षा कवच बनकर तेरी रक्षा करेगी और बहुत सारा आशीर्वाद तुझ पर बना रहेगा। तू बिल्कुल चिंता मत किया कर, जब मैं हूं तेरे साथ तू क्यों चिंता करता है?
और सुन, जो परेशानी है ना मेरे बच्चे तो चिंता मत कर, यूँ ना उम्मीद मत हुआ कर। जब तेरा साईं तेरे साथ है ना तो तेरा साईं तुझे ना उम्मीद होने नहीं देगा, होने ही नहीं देगा। ये तो मुमकिन ही नहीं है कि मेरा बच्चा रूठ जाए मुझसे, नाराज़ हो जाए। मैं ऐसा कभी होने दे सकता हूँ भला? कभी नहीं। मेरा बच्चा खुश होगा और जो उसकी जिद है ना, वो पूरी होकर रहेगी, उसे मैं करूँगा ना। तू क्यों चिंता करता है? रोज मुझसे जो सवाल करता है ना, उसका जवाब भी तुझे ज़रूर मिल जाएगा और आज ही दूँगा वो जवाब, आज ही मिलेगा तुझे। किसी भी रूप में वो जवाब तेरे तक पहुँच जाएगा। और सुन, आज अभिषेक करना मेरा, अभिषेक करना मेरा, तुझे कुछ लीला देखने को मिलेगी मेरी, कुछ करना। और जब तू अभिषेक करेगा ना, तो तुझे खुशखबरी भी मिलेगी। मैं तुझे ऐसी एक खुशखबरी दूँगा जिसे सुनकर ना तू बहुत खुश हो जाएगा। खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो। आज का Sai sandesh समाप्त हुआ।